हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आपको एक क्वेश्चन है। ऐसी कौन सी रूम है जिसे हम छू भी सकते हैं और देख भी सकते हैं और हमें वो बहुत पसंद भी है, लेकिन हम उसके अंदर नहीं जा सकते। सोचिए सोचिए और कमेंट करके बताइए। तब तक मैं इसमें बहुत सारी डिटेल्स ऐड करता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरी ड्राइंग कंप्लीट हो गई है। अभी हम लेंगे मेरा पैलेट, इसमें तीन कलर ऐड करेंगे, जो है brown, yellow, I mean ochre yellow and the last colour is red colour. ये मैंने तीनों कलर्स डाल दिए हैं। अभी ये देखिए मेरा ब्रश सेट है, तो मैं पतला वाला ब्रश लूँगा, राउंड ब्रश। और अभी हम पेंटिंग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ब्रश को गीला करेंगे, येलो ऑकर येलो कलर लेंगे और पेंटिंग करना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स कलरिंग हो गई है स्टार्ट। और अभी हम कन यहाँ पे बॉर्डर में शेड के लिए थोड़ा सा येलो कलर लेंगे और यहाँ पे ये कलर सूट नहीं कर रहा तो हम लेंगे लेमन येलो। तो ये मैंने उसका ढक्कन खोल दिया, कलर डाला। अभी लेट्स स्टार्ट इट. और फ्रेंड्स ये जो बाजू में ग्रे ग्रे दिख रहा है वो मुझे पता नहीं क्या है, शायद पानी की वजह से होगा। खैर छोड़ देते हैं। बैकग्राउंड में बैकग्राउंड जब कलर करूँगा वो कवर हो जाएगा। और फ्रेंड्स इस वीडियो का एक टारगेट है, आपको इस वीडियो को कम से कम वन के लाइक्स तो भी होना है मुझे। तो प्लीज़ करके ये टारगेट कंप्लीट कीजिए, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने बोला था कि ये कवर हो जाएगा, वैसे ही वो कवर हो गया है। अभी मैं ग्रास पेंट करूँगा। तो फ्रेंड्स अभी ये जो ग्रे ग्रे उसमें वाइट दाने में भी आ गया है उसके वाइट वो डिज़ाइन में। तो फिर अभी हम नाइट लुक दे देते हैं, तो स्टार देंगे और अभी वो वाइट पार्ट में वाइटनर से उसको कवर कर देंगे।
And now the final step is हम इसको आउटलाइन देंगे। तो फ्रेंड्स उससे तो काम बन रहा नहीं है, इसलिए मैंने थोड़ा ब्रॉड मार्क कर लिया है। फ्रेंड्स हमारी ड्राइंग कंप्लीट हो गई।